हेलो दोस्तों, मैं हूं akash kshirsagar और आप देख रहे हैं PROFESSIONAL BIOLOGY। आज हम LYSOSOME देखने वाले हैं। पहले हम LYSOSOME का पूरा पैराग्राफ पढ़ेंगे, NCERT की रीडिंग करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है NCERT पढ़ना। उसके बाद हम LYSOSOME के बारे में कुछ बहुत ही ज़रूरी बातें पढ़ेंगे। शुरू करते हैं हमारी NCERT reading. सबसे पहले LYSOSOME पे क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाता है? LYSOSOME पे जब भी क्वेश्चन पूछा गया है, ज़्यादा से ज़्यादा बार तो पूछा गया है कि हाइड्रोलाइटिक एंजाइम कहाँ पाया जाता है, तो वो पाया जाता है LYSOSOME में। कभी-कभी हाइड्रोलाइसिस करके भी आ जाता है। Hydrolytic enzymes found in lysosome. तो शुरू करते पहले देखते हैं हम। These are membrane bound vascular structure formed by process of packaging in the Golgi apparatus. ये मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर है LYSOSOME. LYSOSOME एक मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर होता है और पैकेजिंग से फॉर्म होता है गोल्गी अपरेटस में। उसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट ये पूछा गया है, तो isolated lysosomal vesicle have been found to be very rich in almost all type of hydrolytic enzymes. यही तो पूछा था मैंने, इस पर तो क्वेश्चन आता है। ये आपको बस इतना याद रखना है कि हाइड्रोलाइटिक एंजाइम LYSOSOME में पाए जाते हैं। और हाइड्रोलाइसिस ये कौन कौन से एंजाइम होते हैं? ऑलमोस्ट ऑल टाइप के एंजाइम प्रेजेंट होते हैं। लाइपेजेस लिपिड के लिए, प्रोटीजेस प्रोटीन के लिए, कार्बोहाइड्रेटेस ये कार्बोहाइड्रेट के लिए। ये LYSOSOME नॉर्मली एक्टिव होते हैं, मतलब ये एंजाइम है एक्टिव होते हैं एसिडिक पीएच के, मतलब सात के नीचे। अगर आपको कहा जाए कि आठ पे काम करो तो वो बोलेगा नहीं, वो एसिडिक ही चाहिए, सात के नीचे वाला इन्वायरमेंट चाहिए। इन उसको सात के नीचे काम करने में ही मज़ा आता है। These enzymes are capable of digesting carbohydrate, proteins, lipids and nucleic acids. ये एंजाइम है तो काम करेंगे और उनका स्पेसिफिक है लिपिड्स का, लिपिड्स का लिपिड, प्रोटीन्स का प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट का कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करेगा। मैं आपको फिर से एक बार बता दे रहा हूँ कि LYSOSOME के बारे में आपको याद रखना है तो बहुत ही ज़रूरी याद रखें, hydrolytic enzymes found in lysosome. तो आइए कुछ LYSOSOME के बारे में बहुत ज़रूरी, बहुत बहुत मतलब बहुत ही ज़रूरी बातें देखते हैं। Lysosome is polymorphic organelle present in different morphology. Lysosome एक पॉलीमॉर्फिक ऑर्गेनेल है और डिफरेंट मॉर्फोलॉजी में पाया जाता है। अब ये तो एमसीक्यू है LYSOSOME का। Lysosome also known as suicidal bags, आपने टेंथ में भी देखा होगा। LYSOSOME एक सुसाइडल बैग है, LYSOSOME को सुसाइडल बैग भी कहा जाता है। आपको याद रखना है, इस पे एमसीक्यू आ सकता है।
ये इम्पोर्टेंट है, याद रखें। Lysosome also known as suicidal. याद रखें lysosome एक सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल है। और प्रोकैरियोटिक में lysosome का काम कौन करता है तो उसका आंसर जाता है पेरीप्लाज्मिक स्पेस। ये प्रोटी प्रोकैरियोट में lysosome का काम करता है, मतलब डाइजेशन का काम। प्रोकैरियोट में पेरीप्लाज्मिक स्पेस डाइजेशन करते हैं। मतलब एमसीक्यू ऐसा भी आ सकता है कि periplasmic space analogous to lysosome या फिर lysosome is analogous to periplasmic space. और बात आती है प्लांट सेल की, तो प्लांट सेल में lysosome का फंक्शन करता है वैक्यूल। ठीक है, याद रखिए।
और एक बात।
सबसे ज़्यादा lysosome पाए जाते हैं फंगल सेल में। फंगल सेल में सबसे ज़्यादा lysosome प्रेजेंट होते हैं। ठीक है दोस्तों, आज का टॉपिक यही ख़त्म होता है। मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप ऐसे ही वीडियो और देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Okay, thank you, thank you very much. ऐसे अच्छे से पढ़ाई कीजिए, घर पर रहिए, घर पर रहकर पढ़ाई कीजिए और अच्छे से कंसंट्रेशन करिए अपनी पढ़ाई पर। Okay, thank you, thank you so much.